Hello guys, you are going to learn for forever. Learn for forever welcomes you. Good morning dear students and respected parents. आज की अपनी 7th class की हिंदी भाषा की 6th worksheet है और इसको पढ़ेंगे और इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। पाठ का नाम है दादी माँ। इसका पिछला हिस्सा हम कर चुके हैं, ये उसका अगला पार्ट है। यहाँ से देखिएगा, किशन के विवाह के दिनों की बात है। विवाह के चार पांच रोज पहले से ही औरतें रात रात भर गीत गाती हैं। रात रात भर मतलब पूरी पूरी रात। अक्सर ऐसा होता है विवाह के टाइम पे औरतें गीत गाती हैं। विवाह की रात को अभिनय भी होता है जी। जिस दिन शादी होती है, बारात जाती है ख़ास तौर से, तो बारात जाने के बाद घर की औरतें वहाँ पे घर पे जहाँ से बारात जा रही है लड़के के घर पे खूब एंजॉय करती हैं, गाती हैं। और प्रायः एक कथा हुआ करता है, उसमें विवाह से लेकर उस कथा में अभिनय होता है, मतलब नाटक टाइप का रोल प्ले। विवाह से लेकर पुत्र उत्पत्ति तक के सभी दृश्य दिखाए जाते हैं। औरतें ये इन दृश्यों को करती हैं। सभी पार्ट औरतें ही करती हैं। मैं बीमार होने के कारण बारात में न जा सका। मतलब जो लेखक है जो ये बात कह रहे हैं, वो बीमार होने के कारण नहीं गए थे, तो उन्होंने इस चीज़ को देखा, महसूस किया औरतों की इन इन कामों को। फिर क्या होता है, मेरा ममेरा भाई राघव दलान में सो रहा था। उनका ममेरा भाई, मामा का लड़का, दलान में सो रहा था, मतलब घर के बाहर का जो हिस्सा होता है उसमें सो रहा था। वो अभी बारात जाने के बाद पहुंचा था। अच्छा, मतलब देर से आया था वो, तो इसलिए वो घर पे रुकना पड़ा उसको, क्योंकि बारात निकल चुकी थी। औरतों ने उस पर आपत्ति की। मतलब औरतों का कहना था कि यहाँ तो हम लोग काम नाचेंगे, गाएंगे, अभिनय करेंगे, तो यहाँ पे ये क्या कर रहा है, यहाँ से इसको हटाओ। औरतों ने उस पर आपत्ति की, उसके वहाँ होने पर दलान में। तो होता क्या है, दादी माँ बिगड़ी। वहाँ पे दादी माँ होती है, बूढ़ी औरत, वो कहती हैं लड़के से क्या पर्दा, ये तो बच्चा है, छोटा लड़का है, घर का ही, परिवार का, रिश्तेदार का। लड़के और ब्रह्मा का मन एक सा होता है। वो कहती हैं कि लड़का है और इससे कोई दिक्कत नहीं है, ये भोला मन है इसका, प्राकृतिक मन है, अभी बच्चा है, सो कोई दिक्कत नहीं है, इसके रहने से यहाँ कोई परहेज वाली बात नहीं है, आप लोग अपना नाच गाना कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से ये worksheet ही थी बच्चों। आई होप आप समझ पाए होंगे। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं।
और पहला क्वेश्चन देखिए कि विवाह से पहले औरतें क्या करती हैं। तो बहुत सिंपल है, हमने देखा है, पढ़ा है, और इसका आंसर इस तरीके से लिखेंगे आप कि विवाह से पहले, मतलब चार पाँच दिन पहले से ही शुरू हो जाता है। विवाह से पहले औरतें रात रात भर गाना गाती हैं, गीत गाती हैं। ठीक है, इस तरीके से आप लिख सकते हैं इसका आंसर। अगला क्वेश्चन है दूसरा, यहाँ पे देखिए कि अभिनय में कौन से दृश्य दिखाए जाते हैं। तो जो औरतें अभिनय करती हैं, नाटक करती हैं, उसमें वो क्या करती हैं, वे औरतें कथा में अभिनय के माध्यम से औरतें शादी से लेकर पुत्र प्राप्ति तक के दृश्य को प्रस्तुत करती हैं। ठीक है, तो ये आंसर आप लिखेंगे इस तरीके से। और अगला है तीसरा क्वेश्चन कि अभिनय के सभी पार्ट कौन करता है। तो जैसा कि हमने समझा है, अभिनय के सभी पार्ट औरतें ही निभाती हैं। अगला क्वेश्चन है, इसमें वे पुत्र प्राप्ति तक के हिस्से को दिखाती हैं, शादी से लेकर पुत्र प्राप्ति तक के दृश्य को प्रस्तुत करती हैं। चौथा प्रश्न देखिए, प्रश्न देखिएगा। चौथा है, घर पर होने वाले उत्सव समारोहों में बच्चे क्या क्या करते हैं, अपने अनुभव के आधार पर लिखिए। तो हम सबने महसूस किया है, आपने महसूस किया होगा, मैंने भी महसूस किया है, और मुझे कमेंट में बताइए भी कि हाँ सर हमने ऐसा महसूस किया है। और वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा प्लीज़। कि घर में जब कोई भी फंक्शन, कोई त्यौहार हो, कोई शादी हो, कोई बर्थडे सेलिब्रेशन हो, तो उस दौरान बच्चे बहुत आनंद उठाते हैं उस चीज़ का। तो इसका आंसर इस तरीके से लिखिए आप कि घर में होने वाले सभी, घर में होने वाले किसी भी उत्सव का सबसे ज़्यादा बच्चे ही इंतज़ार करते हैं और उसका लुत्फ़ लुत्फ़ उठाते हैं, इधर उधर भाग दौड़ करते हैं और हर जगह अपनी भागीदारी का प्रयास करते हैं। शायद ऐसा ही है, मैंने तो ऐसा ही महसूस किया है। आप क्या महसूस करते हैं, आप अपने तरीके से भी लिख सकते हैं और कमेंट में भी बता सकते हैं। कुछ अलग आप चाहते हैं मेरे साथ शेयर करना, मुझे पढ़ के अच्छा लगेगा। I would be pleased to hear from you and from this. Thanks for now. Stay safe, stay home.